मकडियों का जाल दुनिया की सबसे मजबूत चीजों में से एक है ये जाल एक समान वजन की स्टील से पांच गुना ज़्यादा मजबूत होता है अमारे पास अभी तक ऐसी कोई तक्नीक नहीं आए जिससे इतनी मजबूत चीज बनाई जा सके फ़नल वेब स्पैडर नाम की मकडी एक बहुत ही जहरेले मकडी होती है इसका जहर सिर्फ 15 मिट में किसी भी इंसान को मोत की निंच सुला सकता है आपने देखा होगा कि मनुष्यों के शरीर में माजबूत पेशियां बाहर की और और हड्यां अंदर की तरफ होती है लेकिन मकडियों में ये बिल्कुल उल्टा होता है उनके अंदरूनी हिस्तों में माजबूत पेशियां होती है और कंकल बाहर की तरफ होता है मकडियों का कंकल उनकी माजबूत पेशियों की शुरक्षा करता है मकडिया अपने जाल को रिसाइकल भी करती है जब उनके जाल की चिपचिपाहट कम होने लगती है तब मकडिया पूराने जाल को बालों की तरह खटा करके उस पर अपने पेट में से एक तरह का ऐसे डालती है जिससे वह जाल लिक्विड में बदल जाता है और फिर मकडि उसे पी जाती है और फिर से नया जाल बनाती है इ जसे ब्राउन, रेडियूस, वनम, स्पाइडर, लालरक्त कोशिकाओं के फटने का कारण बन सकती है। इनके काटने से गुर्दों की खराबी और पीलिया होने की संभावना होती है। एक मादा मकडी एक बार में 3000 से ज़्यादा अंडे दे सकती है। और इसके एक अंडे में मनुष्य से चार गुना ज़्यादा डियेने होता है। एक अकेली मकडी से कई देशों की जन संख्या जितना डियेने प्राप्त किया जा सकता है। मकडीयों और गौंगी का खून का रंग नीला होता है क्योंकि इनके खून में लोहे की जगे तामा पाया जाता है। अधिकांच मकडीयां सिर्फ एक से दो साल तक ही जिन्दा रहती है। लेकिन कुछ प्रजातियां बीच से ज्य्दा साल तक भी जीवित रह सकती है। मकड़ी अपने पेरों को अंदर की तरफ मोड़ तो सकती है लेकिन फिर से पेरों को सीधा करने के लिए उसे अपने शरीर से पानी की तरह तरहल परदात अपने पेरों में पंप करना पड़ता है यही वज़े है कि एक मरी हुई मकड़ी के पेर हमेशा मोड़े हुए होते हैं और यहां तक की छोटे सांप और पक्षियों का भी शिकार कर सकती है। दुनिया में सबसे गातक मकडियों में ब्लेक विडो, फनल वर्प और ब्राउन रिड्यूस स्पाइडर शामिल है। दुनिया में डरावनी माने जानी वाली मकडियों में से एक टेरिकुला है। लेकिन आश्चरजनक रूप से इसका जहर जादा विशेला नहीं होता है। और इसका डंग ततया के डंग के समान मैसूस होता है। पकडि की एक प्रजातिय जिसे डाइविंग वेल स्पाइडर कहा जाता है। ये अपना पूरा जीवन पानी के अंदर बिताती है। और पास से गुजरने पर उसे पकड़ लेती है। इसके जहर की थोड़ी सी मात्रा ही मनुश्य की मोद के लिए प्रयाप्त है। दक्षिन पूर्वी स्तयुक्त राज्य अमेरिका में पाये जाने वाले इसकी ब्राउन रिडियूस स्पाइडर का डंग सबसे खतरनाक होता है। क्योंकि यह बहुत जादा चिपचिपआ होता है। ऐसे में आपके दिमाग में एक सवाल तो जरूर आता होगा। कि आखिर मकडियां कुद के जाल में क्यों नहीं फस्ती। इसका जवाब है कि मकडियों के जाल का हर इससा चिपचिपआ नहीं होता है। ये जिस हिस्से में बेटती हैं उसे अलग प्रकार के रेशम से बनाती हैं जिसमें चिपचिपाट नहीं होती है अधिकतर मकडियों में जहर नहीं होता लेकिन इनकी कुछ परजातियां बहुत विशेली होती है जिनके काटने से शरीर में जहर फैल जाता है अलाकि ऐसी मकडि के होता है जो रक्त इस्त्राव को कम करने में मदद करता है मकडी की रेशम गरंती से निकलने वाला रेशम तरल होता है लेकिन हवा के संपर्ग में आते ही यह कठोर हो जाता है मकडीयों के शरीर में साथ प्रकार की रेशम गरंतियां होती है जो अलग-अलग प्रकार का रेशम बनाती है जैसे चिकनी, चिपचिपी, सूखी या खिचाओ वाली मकडिया हाइड्रोलिक पावर की वज़े से चल पाती है इनकी रीड की हड़ी नहीं होती है इनकी लगबग सभी प्रजातिया मनुष्य के लिए थोड़ी बहुत हानिकारक होती है लेकिन इनके काटने से बहुत कम लोगों की मोध होती है एक मकडि के 48 गुटने होते हैं इसके कुल 8 पेर होते हैं और प्रतेक पेर पर 6 जोड होते हैं मकडिया पानी पर चल सकती है और उसमें सांस भी ले सकती है ये अपने सभी पेरों को फैला कर अपने वजन को बराबर बाट लेती है जिससे ये पानी में आसानी से संतुलन बना सके टेरेंटुला मकडी अपने जहर से दो दिन के अंदर एक चुए के शरीर का मास पिगला सकती है केवल मादा ब्लेक विडो इस्पाइडर का काटना खतरनाक होता है नर ब्लेक विडो इस्पाइडर मादा इस्पाइडर की तुलना में आकार में बहुत छोटे होते हैं और मनुष्य के लिए कम हानी कारक होते हैं मकडी का जहर साप के जहर के मुकाबले ज्यादा महेंगा बिकता है रूस के एक गाओं में मकडी के जहर के केमत 20,000 रूबल तक है मकडिया चीटियों से डरती है क्योंकि इन में फॉर्मिक नामक एसिट पाया जाता है गरों में पाया जानी वाली अधिकांच मकडिया बाहर जंदा नहीं रह सकती क्योंकि उन्होंने घर के अंदर ही अपना जीवन अनुकुलित कर लिया है नर मकडी के पास लिंग नहीं होता बलकि यह चेहरे के साथ सेक्स करते हैं प्रत्वी पर जंसक्या की बात करें तो मकडिया साथवे नमबर पर आएंगी यदि एक मकडी तेजी से भागती हुई दिखे तो इस बात के बहुत ज़्यादा चांसेश है कि वो सेक्स करने के लिए साथी डोन रही है कुछ नर्मकडियां मादा मकडियों को मरी हुई मक्खियां उपहार में दे दें दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन जरूर दबाएं